नमस्कार दोस्त मैं हूँ ओम और आज का हमार टोपिक है बुरा बनो बजपन से हमें सिखाया जाता है कि अच्छे बनो बड़ो सो सीखो देखो अर्मा जी के लड़के की सरकारी नोकरी लगड़ी कुछ सीखो उनसे देखो उनका लड़का कैसे सब के साथ मिलकर रहता है उसक लकिन वे बाते उनोंगों को मेडल क्लास में ही रखती है इसलिए आज में कहता हूं कि बुरा बना सीख लो आज में कहता हूं कि तुम्हें वह नहीं करना जो तुम्हें चाविवाली कार समझे कर वाया जाता है पैसा इतना कीनवी सी है तो भिर कोई मालिक बनने की क्यों न मार्किट में दस रुपे कम करवाने के लिए आदा घंटा खराब कर देते हैं लेकिन घरा कर कभी अपने बच्चों को यू नहीं कहते कि बेटा पैसा ज्यादा जरूरी है वह सच्चा ही जानते हुए भी अपने बच्चों का होसला ये कहकर नहीं बढ़ाएंगे कि बेटा मै नहीं कहता कि तु नोकरी कर लेकिन जो भी कर अपना दिल दिमाग लगा कर कर और पूरी इमानदारी से कर और वह कहेंगे क्या उसके लड़की को देखो उसने नोकरी का एक्जाम निकाल लिया तुमसे सब लोग ये कहते होंगे कि मिलमिलकर रहा करो जैसी दुनिया है वैसे बनकर रहा करो लेकिन मैं कहता हूं कि जैसे दुनिया है ना वैसे बनने की बिलकुल भी जरौत नहीं है जिस लेवल की दुनिया है ना उस लेवल का बनने की जरौत नहीं है बलकि उससे उपर रहने की जरौत है और दुनिया से उपर रहने के लिए जुंड में रहने की जर लोग तुम्हें कहेंगे तुम बड़े सरमाते हो किसी से बात नहीं करते उनको बोलने दोना यार और अगर तुम्हारा रस्ता सही है ना और लोग तुम्हें बुरा बताएं तो इसका मतलब नजरे जुकाने का नहीं बलकि नजर उठाकर चलने का समय आ गया है इस तरह की अपने सपनों को पाने के लिए काम कर रहे हो ना और कोई तुम से कहता है यार तुम तो बड़े बुरे हो कभी किसी फंक्सन में नहीं जाते तो तुम बुरे बने रहो ना यार और तुम अपनी सपनों को पूरा करने के लिए देर रात तक जागते हो और सुभा देर से उठत जो उनके लेवल में जीना और मरना चाहते हैं रूल्स को तोड़ना सीखो बुरा बनने का मतलब यह नहीं गालियां दो मार पीट करो, किसी का आफमान करो बलकि बुरा बनने का मतलब जैसा बनना चाहते हो वैसा बनो अगर किसी साप में जहर भी नहीं होता है तब भी वे फुफकारता है क्योंकि अगर किसी को पता चला ना कि इसमें जहर नहीं है तो उसे मार दिया जाएगा अगर आपको कुछ गलत लग रहा है ना तो उसे गलत ही बोलो उसको सही मत बोलो क्योंकि गलत गलत होता है और आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है ये आपको पता है किसी के सामने धुटने मत टेको और अगर तुम्हारे इरादों में और तुम्हारे सपनों में दम है ना तो सामने वाला बंदा आकर उतने टेकेगा, तुम्हारे आगे सोरी बोलेगा, तुम्हारे नाम के बहुत बंदे हैं इस दुनिया में, लेकिन तुम्हारी परशनाल्टी सबसे अलग है, और अगर कोई इसलिए तुम्हें गलत बता रहा है कि तुम उसके जैसे नहीं हो, तो ऐसे बुरे बनने में बहुत भलाई है, कोई दिक्कत नहीं है, इस दुनिया में जब भी कोई बड़ा बना है ना, तो एक चीज हमेशा याद रखना, कि उसने कभी न कभी अपनी लाइफ में गाली जरूर खाई होंगी, यह कभी न कभी अपनी लाइफ में बुरा जरूर बना होगा, क्योंकि वे कभी वैसा अच्छा नहीं था, जैसा कि दुनिया को लगता है कि अच्छा क्या होता है, अगर तुम्हारा मन नहीं है किसी के साथ जाने का, तो मत जाओ ना, अगर तुम्हें किसी रिस्ते में इज्जत से ज्यादा अपमान मिलता है ना, तो मत घसीट तो अपनी इज़्चत को तुम्हें बुरा बताया जाएगा ओछ किसी के कहने से क्या होगा आज तक इस दुनिया में ऐसी कोई चीजिन नहीं जो हर किसी को पसंद आए जिसे हर इंसान अच्छा बता है, कोई न कोई बुरा बताता ही है, अगर कोई तुम्हें बुरा बता रहा है न, तो don't worry, इससे कोई फरक पढ़ने वाला नहीं, फरक इसी से पढ़ेगा कि आपके इरादे कैसे हैं, और आपका मक्सद क्या है, और अगर आपकी नजरों में अच्छा बनाओ, अपने रूल खुद बनाओ, क्योंकि लाइफ तुम्हारी है यार, मक्सद तुम्हारा है, कुछ मिलेगा, तुम्हें मिलेगा, कुछ नुकसान होगा, तो तुम्हारा होगा, मैं आपको कभी बुरा नहीं कहूंगा, और अपना ख्याल रखिए, धन्यवा झाल